हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में एक क्विक मैसेज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि यस्टरडे शाम को आप सभी ने इकोसिस्टम में कुछ चीज़ों को नोटिस किया होगा, कुछ हलचल हो रहा था। लगभग शाम को साढ़े पाँच बजे के आसपास से स्टार्ट हुआ था और लगभग शाम को यानी कि रात में हम बोल सकते हैं कि साढ़े नौ बजे के आसपास ये सारी चीज़ों को नोटिस किया गया। मुझे उम्मीद है आप सभी ने इन चीज़ों को नोटिस किया होगा, देखा होगा फ्रेंड्स। जैसे कि इकोसिस्टम के लॉगिन पेज पे जहां पर हम अपना ओमेल एड्रेस फिल करते हैं तो वहाँ पर at the rate Omail dot A I के जगह पे कुछ दूसरा वहाँ पे दिख रहा था। इसके अलावा इकोसिस्टम लॉगिन पेज पर ही जो अपना पेमेंट ऑप्शन दिखता है तो वो वहाँ पर नहीं दिख रहा था। रजिस्टर here का जो बटन है वो वहाँ पर नहीं दिख रहा था। इसके अलावा इसके पहले जब हमने इकोसिस्टम को लॉगिन किया था, लॉगिन करने के बाद अगर हम इकोसिस्टम में चीज़ों को देख रहे थे तो जब लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर आइकॉन पे क्लिक करते थे यानी कि मेनू बार पे क्लिक करते थे, तो क्लिक करने के बाद जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि ओमेल, ओनेट, ओ टीम, तो उनका आइकन नहीं दिख रहा था। इसके अलावा जो फीचर्स हैं नीचे, जो फीचर्स हैं तो उसमें भी केवल दो ही तीन फीचर्स दिखाई दे रहे थे। और अगर हम प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पर भी केवल एक दो ऑप्शन दिख रहे थे, फीचर दिख रहे थे, बाकी सारी चीज़ें नहीं दिख रही थी। मतलब वहाँ पे कुछ हलचल चल रहा था, ऐसा हम सभी लोगों ने इकोसिस्टम में ये स्टडी शाम को नोटिस किया फ्रेंड। तो कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों किया गया, इसका क्या रीजन हो सकता है। तो पहली बात फ्रेंड्स, इसके रिगार्डिंग ना तो पहले कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आई थी, ना अभी कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आई है कि ऐसा क्यों किया गया है, राइट। लेकिन ये एक्टिविटीज़ देखने के बाद मेरा अपना जो पर्सनल ओपिनियन है, मतलब जो मैं समझ पा रहा हूँ, मैं अपने अनुसार आपको यहाँ पर चीज़ें बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। जो मुझे लग रहा है वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। ये जो एक्टिविटीज़ देखा गया है इसका मतलब मुझे ये समझ में आ रहा है कि इकोसिस्टम में कुछ चीज़ों को टेस्ट किया गया है, राइट। कुछ चीज़ों को टेस्ट किया गया है तो उसका ही आई थिंक ये प्रभाव हो सकता है। तो यस्टरडे शाम को इकोसिस्टम में ये सारी चीज़ें देखने की वजह से आज मॉर्निंग में ये ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले मैंने इकोसिस्टम को लॉगिन करके पूरा इकोसिस्टम चेक किया। ये देखने के लिए मैंने चेक किया कि इकोसिस्टम में कुछ चेंजेस हुआ है या नहीं। तो इकोसिस्टम को लॉगिन करके फ्रेंड्स जब मैंने चेक किया, ये ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले ही मैंने चेक किया है, तो इकोसिस्टम में मुझे कहीं पर कोई नया चेंजेस दिखाई नहीं दिया है। जैसे पहले हम लोग यूज़ कर रहे थे, यानी कि कल या फिर उसके पहले जो हम यूज़ कर रहे थे इकोसिस्टम को, तो सेम सारी चीज़ें वहीं दिखाई दे रही थी हमें। और आप भी लॉगिन करके देख सकते हैं, लॉगिन पेज पर भी आपको सारी चीज़ें सेम ही दिखाई देंगी जैसा हम पहले यूज़ कर रहे थे। और इकोसिस्टम लॉगिन करने के बाद अगर आप अंदर जाएंगे तो भी सारी चीज़ें आपको सेम ही दिखाई देंगी, मतलब कुछ नया चेंजेस नहीं हुआ है। इकोसिस्टम लॉगिन पेज पे जो आ, दिखाई नहीं दे रहा था, जैसा कि पेमेंट ऑप्शन, रजिस्टर here का बटन जो दिखाई नहीं दे रहा था वो वापस दिखाई देने लग गया है। At the rate Omail dot A I की जगह पे कुछ दूसरा था, बट वहाँ पर again at the rate Omail dot A I हमें दिखाई दे रहा है। हम उसको लॉगिन भी कर पा रहे हैं, क्योंकि यस्टरडे शाम को जब at the rate Omail dot A I की जगह पे कुछ दूसरा दिख रहा था तो उस समय हम इकोसिस्टम को लॉगिन नहीं कर पा रहे थे, बट अभी हम इकोसिस्टम को लॉगिन कर पा रहे हैं क्योंकि at the rate Omail dot A I वहाँ पर अगेन हमें दिखाई दे रहा है। और लॉगिन करने के बाद जब हम इकोसिस्टम में जाते हैं, डैशबोर्ड वगैरह पे देखते हैं या फिर मेनू बार को देखते हैं, तो वहाँ पर हमारे जो प्रोडक्ट्स के आइकन हैं, ओमेल, ओनेट, ओटीमो सभी दिखाई दे रहे हैं। उसके नीचे जो हमारे फीचर्स नहीं दिख रहे थे वो भी दिखाई दे रहे हैं। मतलब जो नहीं दिख रहा था, जो यहाँ पे नोटिस किया गया था, कुछ हलचल नोटिस किया गया था, तो वो सारी चीज़ें अगेन हमें दिखाई दे रही हैं। अब यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, राइट। और इसके रिगार्डिंग अभी कोई अपडेट भी नहीं आया है, कोई पॉपअप भी नहीं आया है। जैसा कि ऐसा ने बोला था कि इस वीक में कुछ न्यू अपडेट्स हम सभी को मिलने वाला है। तो आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि आज है फ्राइडे, तो देखते हैं, उम्मीद है कि इस वीक में सैटरडे को या फिर आज ही या फिर सैटरडे, संडे या मंडे आ, कुछ न्यू अपडेट्स हमें इकोसिस्टम में देखने को मिल सकता है। इसलिए इकोसिस्टम के साथ बने रहें। ये जो हलचल हुआ ये शाम को, मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ आ, टेस्टिंग का प्रोसेस रहा होगा, इसलिए हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिली। फिर भी इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है तो ज़्यादा हम इसके रिगार्डिंग नहीं बोल सकते हैं, इसलिए ऑफिशियल अपडेट्स का वेट कीजिए फ्रेंड्स। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या रीज़न हो सकता है, आ, तो इकोसिस्टम में सारी चीज़ें हमें पता चलती रहेंगी। तो इकोसिस्टम अपडेट के लिए वेट कीजिए फ्रेंड्स। उम्मीद है कि जल्दी ही कुछ न्यू अपडेट्स हम सभी को देखने को मिलेगा फ्रेंड्स।